सबसे पहले आपका बहुत बहुत आपको बहुत अच्छा लग रहा है परिवार वाले दोस्त सारे लोग काफे खुश हैं किस तरीके से आपकी जर्मी शुरुआत हुई बिहार में कहां से हो आपकी घरवाले क्या करते हैं क्या कहींगे मैं कुम्री गाओं कठ्यार जिस्ट्रिक बिहार कर निवासी हूं और मेरे घर पे पापा ममी चाचा चाची हैं और मैंने अपना ग्राजवेशन आइटी बॉम्बे से किया 2014 से 2018 फिर 2018 से मैंने तैयारी स्टाइट की दिल्ली में एक से करना है चाहिए मेरे पापा बैंक मैनेजर है उत्तर भीहर ग्रामीन बैंक में ममी होम मेकर है घर पे ही रहती है बच्पन से एक सपना था और फिर जब मैं फाइनल येर में आइटी बॉम्बे में था वहां पर एक इंस्पिरेशन मिला कि मैं यूपेसी जॉइन करूं और लोगों के लिए काम करूं चल्बीस साल का एक लगा यूपेसी में पहला आ रहा है यह और वह भी बिहार में इस से पहले कभी इस तरीके से हुआ नहीं है क्या कहेंगे कि जब आपको पता चला कि नहीं मैं फिर्स र कि आपको आगे जाके यहीं क्या करना है अगी आपको यह बस एक सुरवात है जो भी मुझे पोजिशन से मिलेगी उस पर वर्क करना चाहूंगा अगर मुझे अगर मुझे रूबरा देवलाप्मेंट के लिए काम करने का मौका मिलेगा तो वो मेरे लिए स्वाक्षा लिए आपको काफी देश बरसे आपके दोस्तों लोग सबसे लोग शुब करना दे रहे बिहार के सीम ने भी ट्वीट किया आपको क्या के इंगोंस के बाड़ के लिए अंड वेरी थांक्फुल तो एब्रिवन ध्यान से सुनिएगा डॉक्टर रंजीत कुमार सिंग हमारे साथ चुड़ चुके हैं थोड़ा लेट हाए लेकिन कोई दिक्कत नहीं है तो तीर मिनिट ही सही डॉक्टर रंजीत कम सुनते हैं डॉक्टर रंजीत बहुत अर्से बाद ऐसा लम्हा आया है जहां आसू निकल भी रहे हैं खुशी के आसू हैं और आप तस्वीरों को भी देख जिसमें की पचास बच्चों को निसुल कुरूप से हमने ऑनलाइन और ऑफ्लाइन स्टडी सुरू कर वाया था जब बाद में संतोस आये तो 2014 से संतोस भी हमारे तीम मेंबर सी हैं संजोक से ऐसा हुआ कि वाले सब एक साथ आ जा गए हैं तो मैं ही इसका मेंबर हूँ और 2010 क देखने के गए और उसके बाद रिजल्ट जो है देखने को मिला लेकिन यह जरूर है कि 2008 तस में जो रिजल्ट बिहार का था और जिसमें की हम लोग पूरे नूज पर और सभी मीडिया में हम लोगे देखते थे सोसल मीडिया इलेक्ट्रोनिक मीडिया में की बिहार के लाल जो है आने वाले सालों में और ज्यादा बढ़ने की संभवना है क्योंकि अब जो है मांगदर्सक जो है सीधे आईएस हो रहा है जब मैं आईएस बना था उससे पहले आईएस मिला नहीं था लेकिन आज भी मैं गाइड कर रहा हूं और मैं आपके स्टूडियो आने से पहल सफल बनाना हम लोग का मिसन है और इसमें सही बता रहे हैं संतोष कि हम लोग 14-15 से ज्यादा संख्या है अब बिहार में भी 12-15 ऐसे मेरे बैचमेट और जूनियार है जो की वह कंटिन्यू और मांगदर्सन दे रहा है ना कि ऑफलान की ऑनलाइन के माध्यम से भी वह इवनि अच्छा लगता है जब बिहार से इतने अच्छी रिजल्ट होती है 2000 के बाद आलोक सर के बाद मौका आया कि 20 साल के बाद फिर से जो है बिहार के टॉपर जो है सुबह माय वह भी ग्राविन पिश्ट भूमी से वह समस्तिक कटिहार से आते हैं और उसके बाद देखेंगे क पांच जो है हमारे बिहार जारखंड के चलाते हैं तो पांच यानि कि 50 परसेंट और उमीद करते हैं कि आने वाले समय में वह जो हमारा फाइब जो है वो शिक्स सेवन और डाटा जो है बढ़ता जाए एक समय था जब हमारे सिनियर बताते थे कि 80 के दसक में वान ठर्ट हम हम लोग लगे हुए है और अभी जो नए सेलेक्ट हुए है जी कॉनको मेरी और से सुब्काम नाय है और जो सेलेक्ट हुए हुए उन से अंग रहे खारणे कारवा कर पाएं दिक्वात है जी जाते हुए हैं खत्न improved हो रहा है बुक्स कौन सा रेकमेंट करना ही ज्यादा बेटर पता पाएंगे तो जो भी टॉपर से लेकर हमारे सेलेक्ट हुए है यहां से जितने हुए है और दुसरे भी राज्यों से वो उनको गाइड करेंगे तो जो पर्थीभा गाहों तक जो गरीब बच्चे हैं जो नह का मिलना भी एक बहुत बड़ा उनका मोटिवेशन होता है और इसका फायदा डारेक्टली हम लोग को मिलने लगता है चलिए रजीत हम आपको बताएंगे कि यह तो कारिक्रम आधे घंटे का था लेकिन अब यह गंटे चलेगा आपकी बात काफी अच्छी लग रही है हमें बिल्कूल प्रेस्क्राइब्ड है कि यही यही चार पांच किताब जो है आपको चीएस के लिए पढ़नी है लेकिन जब हिंदी में जाएंगे तो बहुत है तो मैं यही सजेशन दूँगा कि आप पहले यह डिसाइड कर ले कि आपको कौन सी बुक लेनी है कोल कौन सी पढ करेंगे बाकी भी दूसरे जो सक्सेस कंडियाट है वो बुक रेकमेंट करेंगे और जो जिनको कुछ पता नहीं है सबी बुक को लेकर अपने हाँ जमा कर लेंगे जब कि हो सकता है कि कोई जो है सो लाल लाल कुताब पढ़ता होगा एकनोमिस के लिए कोई जो है स्वासिद जो पढ़ते हैं टाइम के लिए याद भी नहीं होता रिवीजन का प्रोसेस जो करना है तो नाइक्ट में पर उसका रिवीजन करना है पूरे मन्त में पढ़े गए चीजों को लास्ट वीक फिर से रिवीजन करना है और परने का जो प्रोसेस है कि आप श्तुड़ी करें ठ वह आपको पनाना परेगा तब जाके जो है आपको President भी आएगा और सही डाय्य ministrist में याप त्यारी करपाएंगे अगर इस process के कोई कुझेड़ बी अपनाता है कि पहले study करें चिंतन करें और लेखन करें दुनिया का कोई भी एक्जाम पास कर सकता है यानि कि सबसे टफेस्ट एक्जाम अगर हो सकता है वर्ल्ड का तो यूपीस ही है जिसको की करेक्ट कर सकते हैं और हम लोग हमेशा बोलते हैं कि तीन से चार परसेंट अगर अपने ब्रेन का यूज करेंगे तो आप आई एस बन जाएंगे जैसे आइंस्ट्यान ने सत्रह परसेंट यूज किया और उसने साहिफ चेक्स्ता का सिध्धान दिया था और बीपीसी पास करने के लिए तो एक परसेंट भी उसकता है यानि कि ब्रेन का केवल फोल फाइफ परसेंट यूज करने से हो जाएगा लेकिन इसके लि इभन की बॉस्रूम तक हम लोग आईस लिके रखते थे वोके डाइरी होनी चाहिए जिसको कि हमें जब याद हो याद कर सकते हैं यानि याद करने का भी तरीका हो कि मैक्सिमम स्टूडेंट हमारे बिहार के बोलेंगे कि हमको याद ही नहीं होता है और याद नहीं होता है तो कुछ-कुछ मेडिसीन वगरा जो है लेना सुरू करते हैं याद करने का तरीका है कि रिवीजन करेंगे किताब से खुद से किताब में ही जितना रंग रोगन करेंगे मैप बनाएंगे डाइग्राम बनाएंगे उसको करेंगे जितना ज्यादा उसको बनाएंगे उतना भी यूथ यूथ जो बिहार के हैं जारखंड के वो इस प्रोसेस को अपना है इस प्रोसेस को अपना यह और लाइफ में सफल हो जाएए दो साल पढ़िएगा लाइफ आपका पूरा असी से सो साल आपका बिल्कुल हर दिन जो है उत्सापुर्ण हो सकता है तो दो ही साल तो है लेकिन वह बिल्कुल निरास हो जाते हैं हतास हो जाते हैं छोड़ देते हैं जब कि फिनिसिंग टर्च देने के लिए उनको पांस से साथ परसेंट भी केवल तैयारी करनी है एवरेस से थोरा ही बेटर करना है बहुत ज्यादा करने की जो अब सक्सक्स करेंगे आज इतने बैठे हुए हैं मैक्समुम जो है सभी के सभी रूल बैक्ग्राउंड से हैं कहीं कोई का फैमिली बैक्ग्राउंड भी ऐसा नहीं है कि कुछ देखा जा सकता है कोई भी रिजल्ट हो सकता है केवल और केवल हमको ध्यान रखना है कि जिस तरह दोरोना चार्ज को ने क क्लब को अपना सिस्स बनाने से रोक दिया था तो उन्होंने उसका स्टैचू बना कि यानि कि एक लब बीना गूरू का भी वह जो है सो अरजुन से बरा धनुदा सावित हुआ था यानि कि अगर हमारे अंदर में जुनून है कि हमको कुछ करना है और करने की छमता है और हम कर कर दो कर दो हम करते है त।